नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं एक ऐप के बारे में जिसका नाम है My BillBook app. सही समझा आपने, ये billing के लिए ऐप है। अगर आप रिटेलर हैं, सर्विस प्रोवाइडर हैं, होलसेलर हैं या जो कुछ भी आपका बिजनेस है, आप चाहते हैं ऐप के थ्रू, आजकल mobile का ज़माना है, हर लोग ही mobile ऑपरेट कर रहे हैं, लगभग सबके पास स्मार्टफोन है ही, तो आपके पास भी होगा। और आप चाहते हैं कि स्मार्टफोन के ज़रिए आप बिल बना सके, अपने कस्टमर को भेज सके, उनका अकाउंट मेंटेन कर सके और अपने स्टॉक को मेंटेन कर सके। क्या पेंडिंग ड्यू है आपके, आउटस्टैंडिंग जो अमाउंट है कस्टमर के प्रति, उसकी रिपोर्ट देखना चाहते हैं। अगर किस कस्टमर पे कितना पैसा बचा है, कितने का सामान उन्होंने लिया, किससे कितना पेमेंट आ चुका है, आपके स्टॉक में कितने आइटम बचे हुए हैं, इन सब की रिपोर्ट आप इस ऐप पे देख सकते हैं और GST billing या नॉन GST billing इस पे बना सकते हैं। तो मैं आपको बताऊंगा कि इसको कैसे गूगल प्ले स्टोर से आपको डाउनलोड करना है और ऑपरेट करके भी बताऊंगा आपको। रिपोर्ट कैसे देखनी है ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो के आखिर तक।
तो प्ले स्टोर पे सबसे पहले हमें क्लिक करना है। इसको डाउनलोड करने के लिए प्ले स्टोर पे हम चले गए, सर्च कीजिए My BillBook app. आ गया आपके ऊपर में my bill book billing and inventory app. यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं, इंस्टॉल कर लेंगे। ये इंस्टॉल हो गया। अब हम इसको ओपन कर लेंगे। या हमारे सामने में लैंग्वेज आ गया है, सेलेक्ट लैंग्वेज, English है, Hindi है, Hinglish है और गुजराती है। तो मैं क्या करता हूँ, English वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ। आपको जैसे सुविधा हो उसमें आप कर सकते हैं। अब यहाँ पे mobile नंबर डालने की ज़रूरत है। mobile नंबर आप यहाँ पे डाल सकते हैं अपना। तो मैं डालता हूँ अपना mobile नंबर। इन्होंने पहले से जो मेरा सिम लगा हुआ उसमें उसको डिटेक्ट कर लिया। दो नंबर इसमें डिस्प्ले हो रहे हैं स्क्रीन पे, तो मैं इसमें से एक नंबर पे क्लिक कर देता हूँ। अब ये ऑटो डिटेक्टिंग ओटीपी में भी जा रहा है, अपने आप ओटीपी आ जाएगी, उसको ये डिटेक्ट भी कर लेगा और इसने डिटेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पे लिखना है आपको कंपनी के बारे में कि क्या आपकी कंपनी जीएसटी रजिस्टर्ड है, है तो ये इस पर क्लिक कर दीजिए, नहीं और यहाँ पे जीएसटी नंबर डाल दीजिए। अगर नहीं है तो नो पे क्लिक कर दीजिए। जैसे करना हो वैसे आप इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अप्लाई रेफरल कोड है नीचे, अगर आपके पास रेफरल कोड है तो यहाँ पे क्लिक करके आप रेफरल कोड कर लीजिए, नहीं तो इसको क्लोज़ कर दीजिए। तो जीएसटी रजिस्टर्ड नहीं है जिस फर्म के बारे में मैं रजिस्टर्ड करने जा रहा हूँ, तो नो करके हम आगे चलते हैं और कंटिन्यू करते हैं।
इसमें आगे get WhatsApp alert on your phone for payment reminder, overdue invoice. तो ओवर ड्यू invoice है अगर आपके, और पेमेंट रिमाइंडर भी किसी को रिमाइंड करना है कि भाई पेमेंट, तो उसके लिए आप व्हाट्सएप भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ये रिसीव अलर्ट्स पे मैं क्लिक कर दूंगा तो ये एक्टिवेट हो जाएगा। अगर आपको करना हो तो कर सकते हैं, नहीं तो आप आगे बढ़ सकते हैं। उसके बाद क्या है कि आपका सेलेक्ट टाइप ऑफ बिजनेस क्या है, रिटेलर हो, होलसेलर हो, मैन्युफैक्चर हो, डिस्ट्रीब्यूटर है या सर्विसेज है, जो भी है आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे रिटेलर पे क्लिक कर देता हूँ। How do you make bills, अभी आप कैसा बिल बनाते हैं, किस तरीके से बनाते हैं, यहाँ पे ऑप्शन है बिल बुक से, पेन पेपर पे बनाते हैं, टैली, बीजी मार्क, जो भी सॉफ्टवेयर है वहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। अदर हो तो अदर पे कर लीजिए, मैं बिल बुक पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद आया क्रिएट फर्स्ट invoice, आप यहाँ पे क्रिएट फर्स्ट invoice पे क्लिक कर लीजिए। Allow bill book to use your contacts, आपके कॉन्टैक्ट नंबर में जो भी नंबर स्टोर्ड हैं कॉन्टैक्ट फाइल में उसको आप एक्सेस करने देना चाहते हैं, अलाउ पे क्लिक कीजिए, नहीं तो डिनाई पे क्लिक कर दीजिए, आगे बढ़ दीजिए। बिल टू, बिल किसको करना है तो आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं। अगर आपने पहले से पार्टी रख रखी है, इसमें ऐड कर रखी है, और अगर नहीं की तो आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। पार्टी का नाम यहाँ पे डाल दीजिए आप। मैं यहाँ पे K I S H O O R Kishore करके और add details for Kishore, Kishore लिख देता हूँ। फिर इनकी हम डिटेल यहाँ पे क्लिक कर देंगे। तो उनका फ़ोन नंबर अगर आप डालना चाहें तो डाल दीजिए, नहीं तो ऐसे ही आपकी पार्टी ये सेव हो जाएगी। तो आप फ़ोन नंबर डाल सकते हैं रिमाइंडर डालने के लिए, उसको एड्रेस डालना चाहे ऐड मोर डिटेल साइड में है वहाँ पे भी क्लिक कर सकते हैं और सेव पार्टी कर दी हमने। देख हमारी पार्टी हम किशोर के नाम से बिल बनाएंगे, उनके लिए ऐड आइटम यहाँ पे करना है। क्या आइटम आपको लेना है ये यहाँ से हमने अभी तक कोई आइटम क्रिएट नहीं किया है तो यहाँ पे हम ऐड पे क्लिक कर सकते हैं और ये है क्रिएट न्यू आइटम। यहाँ पे मैंने क्लिक किया, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ अनियन, प्याज। इसकी सेल प्राइस यहाँ पे आप एंटर कर सकते हैं, फोर्टी नाइन रुपीज़ अपने आप अनियन आ गया। और इसको आप सेव सिंपल प्राइस यहाँ पे फोर्टी नाइन रुपीज़ अपने आप है, आपको जो चेंज करना हो सेल प्राइस है वो आप कर सकते हैं। परचेज प्राइस यहाँ पे एंट्री कर सकते हैं, एम आर पी जो भी है पूरी डिटेल है, जब आप यूज़ करेंगे तो इसको करेंगे। मैं सेव करके आगे बढ़ता हूँ।
तो हम यहाँ पे आइटम अनियन यूज़ कर लेते हैं, ऐड कर लेते हैं। जो पीसेज है जितनी भी आपको यहाँ पे डालनी है, यूनिट आप उसको चेंज कर सकते हैं। इसमें तो पीसेज लिया हुआ, आप किलोग्राम जो भी यूनिट लेना हो लेकर के आप इसको, मैं यहाँ पे क्वांटिटी टेन कर देता हूँ और सेव करके हम इसको आगे बढ़ते हैं। ये आपका बिजनेस नेम ये पूछ रहा है, आप यहाँ पे अपने बिजनेस का नाम डाल सकते हैं। जैसे मैं डाल देता हूँ कामेश इंटरप्राइज। यहाँ पे अपना नाम आप डाल दीजिए, बिजनेस नेम ऊपर में है, नीचे योर नेम, अपना नाम, जीएसटी नंबर है, तो बाकी डिटेल आप डाल करके यहाँ पे सेव कर सकते हैं। अपना नाम डालकर इसको सेव कर दीजिए, सेव हो गया। अब आपने बिल को जिसके नाम से बनाया है वो कर सकते हैं, कस्टमाइज़ करना चाहे कलर्स, स्टाइलिश वगैरह करके मैं यहाँ पे डन करके आगे बढ़ता हूँ। Congrats you just create your first invoice. तो यह हमने बिल बना दी है, आप नीचे देख सकते हैं, और डन करके हम आगे बढ़ते हैं। कामेश इंटरप्राइजेज, आप इस ऐप की रेटिंग करना चाहें, यहाँ पे रेटिंग का ऑप्शन आ गया है, नॉट नाउ करके मैं आगे बढ़ता हूँ क्योंकि मुझे आपको बताना है कि इसको कैसे ऑपरेट। तो ये है आपका कंपनी का नाम है कामेश इंटरप्राइजेज। यहाँ पे आपकी रिपोर्ट आ रही है कि आपने बिल बनाया है किशोर के नाम से। आगे बनाना चाहे आप बना सकते हैं बिल प्लस इनवॉइस पे क्लिक करके। और इसकी रिपोर्ट अगर आप देखना चाहते हैं तो कंप्यूटर पे भी देख सकते हैं, क्योंकि ये डेस्कटॉप पर भी अवेलेबल है as well as mobile app के रूप में भी अवेलेबल है। तो mobile पर मैंने करके आपको दिखा दिया किस तरह से डाउनलोड करना है, किस तरह से आपको अपनी billing बनानी है। यहाँ पे रिसीव्ड पेमेंट, रिपोर्ट्स, मोर पे क्लिक करके देख लीजिए, बड़े सारे ऑप्शन है, कोटेशन है, सेल्स रिटर्न, परचेस, सभी ऑप्शन है इस पर। यहाँ पे क्लिक करके आप रिपोर्ट भी देख सकते हैं। जी एस टी वन सेल्स की है, सेल्स समरी है, जी एस टी वन परचेज है, स्टॉक समरी है जिसमें आप आइटम डाल सकते हैं, पूरी आइटम को आप मैनेज कर सकते हैं, पार्टी की रिपोर्ट देख सकते हैं, सारा कुछ इसमें आप देख सकते हैं।
तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने देखा कि कैसे My BillBook app को हम डाउनलोड कर सकते हैं, इसको ऑपरेट कर सकते हैं, कैसे बिल बना सकते हैं और कैसे रिपोर्ट हम देख सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। नई वीडियो में हम आपके सामने नई जानकारी के साथ हाजिर होंगे। तब तक हमारे चैनल के दूसरे वीडियो देखते रहिए। धन्यवाद।